हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का, आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Education में। सभी मित्रों को सुप्रभात, गुड मॉर्निंग। आज के मॉर्निंग सेशन में आज के प्रमुख अखबारों से इंपॉर्टेंट न्यूज़ अपडेट को कवर करेंगे, जिनमें प्रमुखता से बात करेंगे उनहत्तर हज़ार भर्ती के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से न्यूज़पेपर में भी न्यूज़ निकली है और शिक्षा मंत्री का बयान इसके पहले मैंने आप वीडियो अपलोड कर दिया, आपने देख लिया होगा, सुन लिया होगा बहुत अच्छे से, ठीक है ना। तो जो अफवाहों का दौर चल रहा है उस पर लगाम लगाएंगे इन सारी न्यूज़ अपडेट से। इसके अलावा प्राइमरी स्कूलों में ऑनलाइन पढ़ाई शुरू हो चुकी है। लोग अचंभे में है कि प्राइमरी स्तर इतना तेज़ गति से आगे प्रोग्रेस कर रहा है और उनहत्तर हज़ार भर्ती और अड़सठ हज़ार पाँच सौ के नए जो अध्यापक गए हैं, प्रधान अध्यापक जो प्रमोट हुए हैं, नए अवतार में जो लोग हैं, जो कुछ करना चाहते हैं, उन उनके लिए तो कोई अचंभे वाली बात नहीं है। वो अचंभा क्रिएट करते हैं, समाज को एक नई दिशा देते हैं। कहने की इंपॉर्टेंट बात है, इसको कर देखेंगे। सभी परीक्षाओं को स्थगित किया गया है और अगली तारीख जल्द तय नहीं होने वाली है, क्योंकि जिस प्रकार से लॉकडाउन की स्थिति चल रही है, जिस प्रकार से ये इफेक्ट चल रहा है। और मैंने कल शाम को कम्युनिटी में पोस्ट कर दिया था कि यूपीएससी की समीक्षा अधिकारी की और आपकी प्रारंभिक परीक्षा जो 2020 में होने वाली थी, उन दोनों पर अंकुश लगा है, प्रश्न चिन्ह उठा है। और प्राइवेट स्कूलों पर नकेल दबाव नहीं बना सकते कॉपी किताब के लिए, पेन पेंसिल के लिए या इवन फीस के लिए भी। तो ये कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट अपडेट हो सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि एक न्यूज़ अपडेट से। फटाफट वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पर नहीं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो मित्रों, अभी मॉर्निंग में आप लोगों को मैंने अपडेट दी है कि शिक्षा मंत्री जी का बयान, जो लोग प्रश्न चिन्ह उठा रहे थे कि भर्ती नहीं होगी, अब भर्ती आने वाले समय में काफ़ी दिनों तक लंबे खींच सकती है, अब ये भर्ती अगली गवर्नमेंट करेगी फलाना फलाना, क्योंकि होते हैं कुछ लोग जिनका खुद नहीं हो पाता है तो या जो लोग फेल होते हैं तो वो ये प्रश्न चिन्ह उठाते हैं, है ना, क्योंकि न मेरा होगा न मैं किसी और का होने दूंगा। तो उनको ये नहीं पता है कि जो लोग मेहनत के बलबूते आगे निकलते आ रहे हैं उनको ये कोरोना के उनके साथ ईश्वर भगवान खड़ा हुआ है और वो उनको लेकर जाएगा। अब आप अपने बारे में सोचिए कि आप लोगों को भ्रमित कर रहे हैं या क्या कर रहे हैं। सीधे सीधे शिक्षा मंत्री ने इस बात का खंडन किया है कि, आ, कि ऐसी कोई बात नहीं है, लॉकडाउन की स्थिति समाप्त होती ही सारी चीज़ें आपके समक्ष स्पष्ट हो जाएंगी, भर्ती प्रक्रियाएं होंगी। आर्थिक मंदी आ गई तो इसका ये मतलब नहीं कि भर्ती प्रक्रिया नहीं होंगी। और ऐसा ही न्यूज़पेपर में भी निकला है, आप लोगों को भी मैं दिखाऊंगा न्यूज़पेपर, उसमें स्पष्ट कहा गया है कि जो शिक्षकों को, शिक्षकों की भारी कमी है, उनहत्तर हज़ार भर्ती पूरे होती ही सारी कमियां पूर्ण रूप से कंप्लीट हो जाएंगी। तो कहीं ना कहीं ये इंपॉर्टेंट बात है। और उनहत्तर हज़ार भर्ती सरकार के ऊपर प्रेशर भी है, उनको करना ही करना है, क्योंकि प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों की भारी कमी है, पहली बात। दूसरी बात, उच्च गुणवत्तापूर्ण शिक्षकों के द्वारा शिक्षण कार्य किया जाना सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जो उनहत्तर हज़ार भर्ती में सभी अभ्यर्थी तय मानक पर खरे उतर रहे हैं सरकार के, वो बिल्कुल वहाँ पर पहुँचेंगे।
तो यहाँ पे देख लेते हैं इसी को न्यूज़पेपर के थ्रू कि नया सत्र तय नहीं, स्कूलों में शिक्षकों की कमी तय। प्रदेश के स्कूलों व कॉलेजों में नया शैक्षिक सत्र कब शुरू होगा ये अभी एक सेकंड, अभी तक तय नहीं है, लेकिन इतना ज़रूर तय है कि सरकारी एडेड प्राथमिक माध्यमिक स्कूल और कॉलेजों में शिक्षकों का संकट बरकरार रहेगा। वहीं सरकारी स्कूलों में बच्चों की मिलने वाली जो सुविधाएँ हैं, किताब, जूते, मोजे, जो भी वगैरह, वो उन, उनका इंतज़ार लंबा करना पड़ सकता है। ज्ञात हो कि कोविड नाइन्टीन से आम लोगों को बचाने के लिए देश भर में लॉकडाउन चौदह अप्रैल तक घोषित है। प्राथमिक से लेकर उच्च शैक्षिक संस्थानों में नया सत्र एक अप्रैल से शुरू होता आ रहा है। यदि इधर सत्र समय पर शुरू हो जाता है तो फिर आगे शुरू होगा। दोनों की स्थितियों में स्कूल व कॉलेजों के शिक्षकों में कमी रहने वाली है। तो ये देखिए, सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक स्कूलों में करीब एक लाख और उच्च प्राथमिक स्कूलों में पचास हज़ार शिक्षकों की कमी है। सबसे इम्पोर्टेंट बात यहाँ पर निकल कर आ रही है, उच्च प्राथमिक स्कूलों में पचास हज़ार शिक्षकों की कमी है। प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का प्रकरण न्यायालय में लंबित है। कट ऑफ प्रकरण की सुनवाई पूरी हो चुकी है, लेकिन फैसला नहीं आया। लगभग डेढ़ साल से यह भर्ती लटकी है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी ने बताया है कि कोर्ट का आदेश आते ही उनहत्तर हज़ार भर्ती का परिणाम तुरंत जारी कर दिया जाएगा। तो ये मैं बार बार आपको बोलता आया हूँ, कुछ इसमें बहुत पैनिक होने की स्थिति नहीं है, लेकिन बहुत अच्छी बात यह है कि बार बार आपके लाइव ले लेकर आपके सतीश चंद्र द्विवेदी जी ये बच्चों को आगाह कर रहे हैं कि आप बिल्कुल भी भ्रामक स्थितियों में भ्रामक News से बच कर रहिएगा, ऐसा कुछ नहीं है। सरकार जैसे ही इस क्रियाकलाप कंप्लीट होता है और आज नहीं तो कल, आज नहीं तो कल ऐसा बना हुआ है स्थिति, जैसा भी न्यायिक प्राधिकरण का अगर आप देखेंगे, पंकज जायसवाल साहब लगातार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से सुनवाई शुरू कर चुके हैं, लगातार ऑर्डर डिलीवर्ड कर रहे हैं ऑनलाइन। तो अपनी भी स्थिति को हम लोगों को देखना चाहिए कि मजबूत है और जल्दी अपना भी ऑर्डर आपको देखने को मिल सकता है। तो ये कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव संदेश हमारे पास हर तरफ से देखने को मिल रहा है। तो ये पॉजिटिविटी को लेकर ही हमको आगे बढ़ना है, सीधी और स्पष्ट बात है, ठीक है ना। तो परेशान बिल्कुल नहीं होना है। बाकी जो भी लेटेस्ट अपडेट आती रहेगी वो चैनल पर आपको मिलती रहेगी, तो उसको लेकर परेशान मत होइए। हाँ, ये पॉजिटिविटी को लेकर आगे बढ़ाइए। फेक News फेक लोगों से बच कर रही है, क्योंकि उनका एक ही काम है, न खुद खाएंगे न दूसरों को खाने देंगे। तो ऐसा नहीं होगा। जो आप लोग भ्रामक स्थिति फैलाएंगे तो वो भ्रम की स्थिति में आप स्वयं रहिए और उसी में आप मगन रहिए, क्योंकि आप उसी में रहने वाले हैं। दूसरों को परेशान आप नहीं कर सकते हैं किसी भी कीमत पर, ठीक है ना। तो बाकी पॉजिटिव रहिए और अगली News की तरफ चलते हैं। अगली News काफ़ी सुखद है कि प्राइमरी स्कूलों में बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई शुरू और कोरोना वायरस के चलते हुए लॉकडाउन ने ज़िले के परिषदीय विद्यालयों के इतिहास में नया अध्याय जोड़ दिया है। शुरुआत बीकेटी व नगर के क्षेत्र के प्राइमरी स्कूलों ने की और अब ज़िले के सभी प्राइमरी स्कूलों को ऑनलाइन कक्षाओं की राह दिखाई दे रही है।
बीएसए के निर्देश के बाद जिले के सभी आठ ब्लॉकों व चार नगर जोन में बच्चों की ऑनलाइन कक्षाएँ शुरू हो गई हैं। बेसिक शिक्षा विभाग के जोन चार स्थित प्राथमिक विद्यालय में आपके 28 विद्यालयों के छात्रों के व्हाट्सएप ग्रुप बनाकर उनकी गणित, हिंदी, अंग्रेजी व साथ आर्ट व क्राफ्ट पहले ही सिखाई जा रही है। अब अन्य जगहों पर भी ये ऑनलाइन पढ़ाई व होमवर्क दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये एक नई पहल है और नए भारत की तरफ, डिजिटल इंडिया की तरफ जो अग्रसर हो रहे हैं ये लोग, कहीं ना कहीं आधुनिकीकरण में ये बच्चे भी अपना सहयोग करेंगे और आने वाले समय में ये भी कुछ नए प्रतिभाओं को लेकर अपने ज़िले का, अपने माता-पिता का और अपने प्रदेश का नाम ज़रूर गौरवान्वित करेंगे। जितनी भी परीक्षाएँ मित्रों हैं वो आपकी अगली तिथि बाद में घोषित की जाएगी उसकी, जैसे परीक्षा नियंत्रक की ओर से जारी सूची के मद्देनज़र परीक्षा की अगली तिथि बाद में घोषित की जाएगी। और जितनी भी परीक्षाएँ हैं, चाहे यूपीएससी की परीक्षाएँ हों, चाहे वनडे एग्ज़ाम्स हों, जो भी एग्ज़ाम्स हों, इवन आपके यूपी बीएड की एंट्रेंस एग्ज़ाम जो 22 अप्रैल को होने वाली थी वो स्थगित कर दी गई। तो सारी परीक्षाओं को आगे, और इससे कहीं ना कहीं वार्षिक कैलेंडर पर प्रभाव सीधी स्पष्ट से ही पड़ेगा। मैं बार बार यही बोलता आया हूँ, जो सबसे इम्पोर्टेंट परीक्षा है वो खंड शिक्षा अधिकारी की है जो प्रस्तावित है, कंप्यूटर सहायक की परीक्षा प्रस्तावित है, आर ओ आर ओ की परीक्षा प्रस्तावित है, यूपीएससी प्री की परीक्षा प्रस्तावित है। तो वो कहीं ना कहीं आगे वो अग्रणित होगी ही होगी और उसकी डेट कब तक संभावित है वो आपके परीक्षा नियंत्रक ही ये संभवतः बता पाएंगे। लेकिन जो परेशानियों का दौर चल रहा है उससे आगे जब तक निराकरण नहीं होगा तब तक ये कैलेंडर पर प्रश्न चिन्ह होगा। क्यों? क्योंकि कैलेंडर इतना फिक्स्ड रहता है, इनके शेड्यूल इतने फिक्स्ड रहते हैं ताकि अगर एक बार परीक्षा हो जाए कैसे भी, अगर वो परीक्षा नहीं हो पाती तो दोबारा उसको मौका देना अपने कैलेंडर में कहीं ना कहीं एक प्रश्न चिन्ह वाली बात उठ जाती है। तो कहीं ना कहीं हर परीक्षाओं में लेट लतीफ़ी देखने को मिल सकती है। लेकिन इससे आप अगर पॉजिटिविटी लेना चाहेंगे तो वो अभ्यर्थी पॉजिटिविटी ले सकते हैं जिनके जिनकी तैयारी बहुत अच्छी खासी नहीं थी। हालांकि अब ये अलग बात हो जाएगी कि कभी भी हो परीक्षा, जिसकी तैयारी होनी रहती वो हो जाती है, लेकिन फिर भी जिनकी तैयारी पूर्णतः नहीं थी वो इन समय का सदुपयोग कर सकते हैं और इस समय के सदुपयोग से आने वाले समय में जो क्वालिफाइड स्टूडेंट होंगे इन समयों में सदुपयोग करते हुए वो लोग क्वालिफाई नया कुछ चेहरे देखने को मिल सकते हैं। अगली News की तरफ, और अगली News देख लेते हैं क्या है। अगली News है प्राइवेट स्कूलों का जो रहता है क्रियाकलाप कि किताब खरीदने का दबाव बनाए तो होगी कार्रवाई, सीधी और स्पष्ट बात। स्कूलों की मनमानी पर नकेल कसा गया है और अगर इन अगर इतनी परेशानी होती है, लखनऊ का है, लखनऊ के अभ्यर्थी हैं या जिनके परिवार के जन बच्चे प्राइवेट स्कूलों के छात्र छात्राएं हैं, उनके लिए अच्छी बात है कि जो कठिन हालात चल रहे हैं अगर उन जगहों पर यहाँ पर इवन आपके अभिभावकों से स्कूल की किताबें खरीदने का दबाव बनाया गया या उनसे इवन फ़ीस लेने पर भी, अगर एक बार अभिभावक ने मना कर दिया कि फ़ीस की थोड़ी सी किल्लत है, परेशानी है, तो उनसे फ़ीस लेने पर भी आप दबाव नहीं बनाया सकते। अगर ऐसा कुछ होता है, मेंटली आप हरास होते हैं, तो आप सीधे सीधे इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं या अपने संबंधित अधिकारियों से भी कंसल्ट कर सकते हैं, ताकि आपको इसके संबंध में छूट भी मिल सकती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट रही है आप लोगों के लिए। बाकी की लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करते रहिए और अपना प्यार देते रहिए। आपके जो भी व्यक्तिगत सुझाव हों, जो भी प्रश्न हों, कमेंट करते रहिए। Best of luck, thank you so much.